Video देखने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती।
Hello everyone, welcome back to my channel, it's home chef sarika. आज मैं बना रही हूँ Butter Garlic Naan. देखिए कितना सॉफ्ट नान बना है और मैंने इसे तवे पे ही बनाया है। इसके लिए हम थ्री कप मैदा लेंगे, उसमें थ्री स्पून कर्ड डालेंगे। कर्ड ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। थ्री स्पून ऑयल डालेंगे, वन स्पून सॉल्ट डालेंगे और वन स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग सोडा नहीं, बेकिंग पाउडर डालेंगे और अच्छे से हाथों से मिक्स करके रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ दूध से हम इसको स्मूथ डो बनाएंगे। थोड़ा-थोड़ा ही दूध डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। स्मूथ डो बनाएंगे और ऊपर से थोड़ा ऑयल लगा के आधा से एक घंटे के लिए हम रख देंगे ढककर। देखिए हमारा डो कितना फूल गया है। हाथों की सहायता से एकदम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे इसको। देखिए कितना जालीदार बना था। अब थोड़ा सा सूखा मैदा स्प्रेड करके छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे, जितना बड़ा हमें नान चाहिए। अच्छे से गोल करके हम इसको बेलेंगे सूखा मैदा लगा के। अभी हम छोटा ही बेलेंगे। इसके बाद इसमें हम चॉप्ड किया हुआ गार्लिक और हरी धनिया की पत्तियाँ लगा देंगे और हाथों से अच्छे से चिपका के ऊपर से सूखा मैदा डालकर बेल देंगे ताकि ये चिपक जाए। और जिस शेप का नान चाहिए आप उस शेप में बेल लीजिए। अब हम इसे सेक के दिखाएंगे। बहुत मोटा या पतला नहीं बेलना है। पीछे थोड़ा सा पानी लगा देंगे ताकि हमारे तवे पे ये चिपक जाए। बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट नान बनता है हमारा। तवे में जिस तरफ हमने पानी लगाया है उस तरफ से हम तवे में डाल देंगे और तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे सेकने के बाद इसको हम पलट कर लो फ्लेम पे ही सेक लेंगे।
हाई फ्लेम नहीं करेंगे, लो फ्लेम पे ही चारों तरफ से घुमा घुमा के तवे से सेक लेंगे। बहुत ही अच्छा क्रिस्पी सिकता है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका। अब हम इसको निकाल लेंगे। निकाल के दिखा रही हूँ मैं। देखिए पीछे से भी कितना अच्छा फूला फूला हमारा नान बना हुआ है। अब हम इसमें बटर लगाएंगे। गरम में ही बटर लगा देंगे अच्छे से और किसी भी वेजिटेबल्स, ग्रेवी वाले वेजिटेबल के साथ हम इसको सर्व करेंगे। सो व्यूअर्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो please like, share and subscribe. Comment करके मुझे बताइए आपको कैसा लगा। Thank you.